Aam Admiparty के नेताओं के खिलाफ ED की कार्रवाई जारी है, लेकिन ED से बचने के लिए आपके नेता नए नए हथकंडे अपना रहे हैं। हालांकि आपके नेताओं को इसमें कामयाबी नहीं मिल रही है और ED एक के बाद एक खुलासे कर Kejriwal की नींद उड़ा रही है। Kejriwal को भी यह अंदाजा हो गया है कि अब शराब घोटाले मामले में Manish Sisodia और Sanjay Singh के बाद अब उनकी भी गिरफ्तारी हो सकती है। यही वजह है कि Kejriwal भी कह रहे हैं कि BJP बदले की भावना से कार्रवाई कर मुझे जेल भेजना चाहती है। लेकिन सवाल है कि Kejriwal ED के सवालों से क्यों भाग रहे हैं? क्यों Kejriwal ED के समन पर ED के पास नहीं गए? अगर Kejriwal ने कुछ नहीं किया है तो आपके नेता इतने बेचैन क्यों हैं? वहीं Supreme Court से Manish Sisodia को जमानत क्यों नहीं मिल रही है? Sanjay Singh को हाई कोर्ट से जमानत क्यों नहीं मिल रही है? Supreme Court से सिसोदिया को झटका लगने के बाद अब आपके नेताओं के लिए जवाब देना मुश्किल हो रहा है। आपके नेता बैकफुट पर आ गए हैं। दिल्ली और पंजाब दोनों ही राज्यों में आपके विधायकों के खिलाफ ED की कार्रवाई तेज है। वहीं BJP का कहना है कि Kejriwal के जेल जाने के बाद Kejriwal की पत्नी Sunita Kejriwal दिल्ली के सीएम बनेंगी। हालांकि आप नेता ये कह चुके हैं कि Kejriwal जेल से ही सरकार चलाएंगे, लेकिन ED की कार्रवाई के बीच अब जो खबर आई है वो काफी हैरान करने वाला है। क्या है वो खबर और कैसे Kejriwal चौतरफा घिर गए हैं, बताते हैं आपको सब कुछ इस रिपोर्ट में। तो बने रहिए हमारे साथ अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
Kejriwal के खिलाफ ED की ताबड़तोड़ कार्रवाई से Aam Admiparty की नींद उड़ गई है। पार्टी के नेताओं को इस बात की चिंता सता रही है कि उनके आका कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं। शराब घोटाला मामले में पार्टी की मुसीबत बढ़ती जा रही है। ED के हाथ ऐसे सबूत लगे हैं कि Kejriwal भी जांच के घेरे में आ गए हैं। हालांकि Kejriwal ED की कार्रवाई से बचने की कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन ED भी एक्शन में है। ऐसे में पार्टी को लग रहा है कि अब Kejriwal भी गिरफ्तार हो सकते हैं। यही वजह है कि पार्टी में खलबली मच गई है। Kejriwal के मंत्रिमंडल ने जो शराब नीति बनाई, उसके कारण Aam Admiparty के नेता लगभग सभी बड़े नेता आज जांच एजेंसी के रडार पर हैं, जिसके बाद Aam Admiparty के नेताओं ने माहौल बनाना शुरू किया कि साहब हम तो जेल से ही सरकार चलाएंगे। लेकिन ये बात भी Aam Admiparty की तरह खोखली नजर आती है। BJP ने Kejriwal की पोल खोलकर रख दी है। जेल से दिल्ली सरकार चलाने के लिए Arvind Kejriwal के मंसूबों पर कटाक्ष करते हुए BJP सांसद मनोज तिवारी ने कहा है कि जब Arvind Kejriwal के पास कोई विभाग ही नहीं है, उन्होंने खुद कोई विभाग अपने पास रखा ही नहीं है, तो फिर वो कौन सी फाइल जेल में मंगवा कर उस पर साइन करेंगे। तिवारी ने कहा कि वो तो फाइल साइन करते ही नहीं। मनोज तिवारी ने Arvind Kejriwal पर विधानसभा के पवित्र फ्लोर का दुरुपयोग करने का आरोप लगाते हुए कहा कि अपने विधायकों की बैठक बुलाकर Kejriwal ने फिर से विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश की और दिल्ली की जनता की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की है। मनोज तिवारी ने कहा कि Kejriwal ने अपने विधायकों को बुलाकर दिल्ली को प्रदूषण से बचाने पर चर्चा नहीं की, बल्कि चर्चा का ये प्रस्ताव पारित करवाया कि जेल जाने पर भी वो मुख्यमंत्री बने रहेंगे। उन्होंने कहा कि Kejriwal ने खुद ही ये मान लिया है कि वो अपराधी हैं, इसीलिए जेल जाने से पहले वहां विदाई लेने गए थे। BJP सांसद मनोज तिवारी ने कहा कि दिल्ली की जनता सब देख रही है और सही समय पर जवाब देगी।
दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार में मंत्री आतिशी ने बैठक के बाद बड़ी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि आज दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal और आम आदमी पार्टी विधायकों की बैठक हुई, जिसमें नेताओं की एकमत राय थी कि भले ही Modi सरकार Arvind Kejriwal को गिरफ्तार कर ले, लेकिन उन्हें इस्तीफा नहीं देना चाहिए। दिल्ली के लोगों ने उन्हें जनादेश दिया है, चाहे उन्हें जेल भेज दिया जाए, वो दिल्ली के मुख्यमंत्री बने रहेंगे। ज़रूरत पड़ेगी तो हम अदालत जाएंगे, अगर तिहाड़ जेल में होंगे तो हम वहां कैबिनेट बैठक करेंगे, अदालत से जेल में फाइलें भेजने की अनुमति लेंगे। Kejriwal की यही चालाकी तो उनके दोस्त भी नहीं समझ पाए कि बड़ी ही चालाकी से उन्होंने अपने सभी दोस्तों से गलत काम कराए और फिर सबको फंसा दिया। लेकिन ED ने आम आदमी पार्टी की चालाकी को फेल करते हुए Kejriwal के मंसूबों पर पानी फेर दिया। ED ने ऐसा केस बनाया है कि आम आदमी पार्टी नेताओं को कोर्ट से जमानत तक नहीं मिल रही। वहीं जब Kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर भी चर्चाएं तेज हैं।
आम आदमी पार्टी की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। शराब घोटाले मामले में आपके दो बड़े नेता गिरफ्तार हो चुके हैं और अब Kejriwal की गिरफ्तारी को लेकर भी चर्चा तेज है कि अब Kejriwal भी गिरफ्तार हो सकते हैं। आम आदमी पार्टी के नेताओं को भी लग रहा है कि Kejriwal भी गिरफ्तार हो सकते हैं। यही वजह है कि आपके नेता ये कह रहे हैं कि गिरफ्तारी के बाद भी Kejriwal जेल से ही सरकार चलाएंगे और वो सीएम पद पर बने रहेंगे। शराब घोटाले मामले में ED की कार्रवाई के बीच आप में हड़कंप मच गया है। वहीं इस बीच एक और ऐसा खुलासा हुआ है जो काफी हैरान करने वाला है। दरअसल दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को शराब घोटाले में प्रवर्तन निदेशालय की ओर से तलब किए जाने के बाद से आम आदमी पार्टी उन्हें गिरफ्तार कर लिए जाने की आशंका जाहिर कर रही है। पार्टी इस मंथन में जुटी है कि यदि Kejriwal को गिरफ्तार किया जाता है तो उन्हें इस्तीफा देना चाहिए या फिर जेल में ही रहकर सरकार चलाएं। इस बीच एक बड़े नेता ने सनसनीखेज दावा किया है। BJP नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने आरोप लगाया है कि Kejriwal अपनी पत्नी Sunita Kejriwal को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं। शराब नीति के शुरुआती शिकायतकर्ताओं में शामिल सिरसा ने कहा कि आम आदमी पार्टी के ही एक नेता ने उन्हें ये बताया है। सिरसा ने पीटीआई से बातचीत में यह भी दावा किया कि विधायकों की ओर से मना किए जाने के बाद Kejriwal अब जनमत संग्रह कराने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि जनमत संग्रह के बाद Kejriwal अपनी पत्नी को मुख्यमंत्री बनाएंगे। सिरसा ने कहा कि Arvind Kejriwal जी ने अपने विधायकों के साथ बैठक की और कहा कि मैं गिरफ्तार होने पर तिहाड़ जेल से सरकार चलाऊंगा। चोर की दाढ़ी में तिनका। Kejriwal को पहले दिन से ही पता था कि जो सबूत आए हैं 350 करोड़ से ज्यादा का मनी ट्रेल है। Supreme Court ने भी उसका जिक्र किया और सिसोदिया को जमानत नहीं दी। जो पैसों का लेन देन Kejriwal ने किया है, खास तौर पर जो अपना शीश महल बनवाने का काम किया, उन्हें पता है कि जेल जाएंगे। सिरसा ने आगे कहा कि मैंने पहले ही कहा था कि Kejriwal पेश नहीं होंगे, क्योंकि वो विधायकों को मनाना चाहते हैं कि उनकी धर्मपत्नी Sunita Kejriwal को मुख्यमंत्री बनाया जाए। ये कल स्पष्ट हो जाएगा। Arvind Kejriwal जी ने बैठक की। आम आदमी पार्टी के एक सीनियर नेता ने मुझे बताया कि सारे विधायकों ने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि आपकी पत्नी को यदि बनाएंगे, पहले करप्शन का दाग लगा, फिर आपके शीश महल का, अब परिवारवाद बचा है, ये भी करेंगे तो बर्बाद हो जाएंगे। तब रास्ता ये निकाला गया कि जनमत कराएंगे। लोग कहेंगे कि हमने Kejriwal जी को वोट दिया तो फिर Sunita Kejriwal जी को बना दिया जाए।
शराब घोटाले मामले में जारी ED की जांच के बीच BJP नेता ने बयान देकर सबको चौंका दिया है कि आपके एक नेता ने दावा किया है कि Kejriwal के जेल जाने के बाद उनकी पत्नी Sunita Kejriwal सीएम बनेंगी।
PM Modi के खिलाफ बने विपक्षी इंडी गठबंधन में कांग्रेस के साथ Aam Admi Party भी शामिल है, लेकिन कांग्रेस के नेता Kejriwal को एक्सपोज करने में लगे हैं। इस बार कांग्रेस ने Kejriwal पर काफी गंभीर आरोप लगाए हैं, जिसके बाद विपक्ष में घमासान मचा हुआ है। विपक्ष गठबंधन बनने के बाद ही कांग्रेस जिस तरह से Aam Admi Party के पीछे पड़ी है, उससे ऐसा लगता है कि विपक्षी एकता की अर्थी जल्द ही उठने वाली है। विपक्षी एकता के नेताओं ने कहा था कि हम इंडी गठबंधन देश को बेहतर विकल्प देने के लिए बना है। विपक्षी एकता के नेता पहली बैठक के बाद बड़े ही जोश में कह रहे थे कि क्या पीएम रोकेंगे हमें, क्या पीएम में हिम्मत है कि इंडिया को रोकेंगे। लेकिन अतिशयोक्ति ये है कि सभी दल आपस में ही भिड़ पड़े हैं। अभी फिर से ताज़ा बयान आया है, विपक्षी एकता के दो दलों के बीच फिर से जूतम पैजार मच गई है। विपक्षी गठबंधन बनने के बाद भी विपक्षी नेता एक दूसरे की ही पोल खोल रहे हैं। उत्तर प्रदेश कांग्रेस के चीफ अजय राय ने Aam Admi Party के संयोजक और दिल्ली के सीएम Kejriwal पर गंभीर आरोप लगाया। अजय राय की टिप्पणी ऐसे वक्त में सामने आई जब Arvind Kejriwal ने कथित तौर पर कहा कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस एक ही तरह से काम करते हैं। दिल्ली के सीएम की इस टिप्पणी पर अजय राय ने कहा कि Arvind Kejriwal तो पहले भी पूरी तरीके से BJP से मिले हुए थे। 2014 में जब वो चुनाव लड़ने आए थे तो सेटिंग गेटिंग के लिए आए थे। वो भी जहां तक मेरी जानकारी है, मेरी व्यक्तिगत जो राय है, वो भी भारतीय जनता पार्टी की बी टीम की तरह काम कर रहे हैं। आपको बता दें, कार्यक्रम के दौरान दिल्ली के सीएम Kejriwal ने कहा था कि दिल्ली में भी पहले दो पार्टियां होती थीं, दोनों ने गदर मचा रखी थी, सेटिंग थी, पाँच साल तुम लूटो, पाँच साल हम लूटेंगे। Aam Admi Party नेता के बिना नाम लिए BJP और कांग्रेस पर हमला बोला। उन्होंने कहा, जनता दुखी थी, त्रस्त थी, जनता के पास विकल्प ही नहीं था, इससे नाराज हुई तो उसको वोट कर दिया, उससे नाराज हुई तो इसको वोट कर दिया। फिर ऊपर वाले ने एक चमत्कार किया, एक नई पार्टी आई, Aam Admi Party, ईमानदार कट्टर देशभक्त पार्टी, और एक बार फिर दिल्ली की जनता ने मिलकर तय कर लिया कि इन दोनों पार्टियों को हराओ और Aam Admi Party को वोट दो। Kejriwal ने कहा कि दिल्ली में Aam Admi Party की सरकार बनी तो हमें इतना अच्छा काम किया कि एक बार नहीं तीन बार हमें हमारी बहुमत देकर जिताया, पंजाब में जिताया, गुजरात में पाँच और गोवा में दो एमएलए बन गए। दिल्ली में हमने सबकी बिजली मुफ्त कर दी, ये केवल Aam Admi Party कर सकती है। पंजाब में कर दी, केवल Aam Admi Party कर सकती है, यहाँ भी हो सकती है, चाबी Aam Admi Party के हाथ में है। ऐसे में लग रहा है कि Kejriwal अपने बयान से इंडी गठबंधन में शामिल अपने साथ ही कांग्रेस को नाराज कर चुके हैं। अब Kejriwal जो भी कहें, लेकिन जनता उनसे ये भी पूछेगी कि अगर आपने इतना अच्छा ही काम किया तो आपके तीन बड़े नेता जेल क्यों पहुंच गए और आप खुद भी ED के रडार पर कैसे आ गए।
दिल्ली की जनता ने एक ऐसा मिक्सर जूसर खरीद लिया है कि जो ये दावा कर रहा था कि हम दो संतरे में छह ग्लास जूस निकाल देंगे। ऐसा ही हाल है Kejriwal का। उन्होंने इतने बड़े बड़े दावे कर दिए कि जो आज तक पूरे नहीं हो पा रहे। Kejriwal कह रहे थे, हम पूरी दिल्ली को ऐसे चमका देंगे कि देखने वाले भी दंग रह जाएंगे, लेकिन हुआ ऐसा कुछ भी नहीं। Supreme Court ने भी Kejriwal सरकार को फटकारते हुए दिल्ली प्रदूषण को लेकर ऑड इवन फॉर्मूले को अवैज्ञानिक बताया है। Supreme Court ने कहा कि ये सिर्फ एक अवैज्ञानिक फॉर्मूला है। कोर्ट ने दिल्ली सरकार से पूछा कि आपके बंद स्मोक टावर्स कब चालू होंगे। इसके बंद होने के लिए जो अधिकारी जिम्मेदार हैं उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। स्मोक टावर चालू करवाई जाए। कोर्ट ने कहा कि दिल्ली सरकार ने अब तक कितना एनवायरमेंट कॉम्पनसेशन चार्ज वसूल किया है, उसका किस तरह से इस्तेमाल किया गया, इसका हिसाब दीजिए। एनवायरमेंटल कॉम्पनसेशन चार्ज दिल्ली में 2000 सीसी से ज़्यादा की डीजल गाड़ियों से रजिस्ट्रेशन के वक्त वसूला जाने वाला एक फीसदी शुल्क है। साल 2016 में Supreme Court ने दिल्ली सरकार को उसका आदेश दिया था। आज जब पंजाब में पराली जलाने की घटनाएं बदस्तूर जारी हैं और दिल्ली प्रदूषण के खतरनाक स्तर से जूझ रहा है, वहीं Aam Admi Party मुखिया Kejriwal के तमाम दावे और वादे भी धरे के धरे दिख रहे हैं। इसे समझने के लिए हमें चलना होगा तीन साल पहले, लेकिन फिलहाल जानते हैं कि दिल्ली में प्रदूषण की मौजूदा स्थिति क्या है। पंजाब में पराली जलाने की घटनाएं इस साल सत्रह हजार के पार हो गई हैं और रविवार पाँच नवंबर 2023 को ऐसी तीन हज़ार दो सौ तीस घटनाएं हुई हैं। ये एक दिन में एक बार सबसे ज़्यादा संख्या है। साफ अर्थ है कि ये घटनाएं जारी रहेंगी और इस पर लगाम नहीं लगने वाला। सोचिए, चार नवंबर को पराली जलाने की तेरह सौ साठ गतिविधियां सामने आई थीं और अगले ही दिन संख्या लगभग ढाई गुना बढ़ गई। वहीं दो हज़ार बाईस की बात की जाए तो उस साल इसी दिन यानी पाँच नवंबर को ही पंजाब में पराली जलाने की दो हज़ार आठ सौ सत्रह घटनाएं सामने आई थीं। ताज़ा घटनाओं की बात की जाए तो संगरूर, जो कि मुख्यमंत्री भगवंत मान का गृह जिला भी है, वो पाँच सौ इक्यावन के साथ टॉप पर रहा। अब चलते हैं दो साल पहले सितंबर दो हज़ार इक्कीस में। तब Aam Admi Party ने यूट्यूब पर एक वीडियो डाला था जिसमें दिल्ली के मुख्यमंत्री Kejriwal कहते दिख रहे थे कि जब किसान अक्टूबर महीने में धान की फसल काटता है तो उसके बाद उसके तने नीचे रह जाते हैं, जिन्हें पराली कहा जाता है। उन्होंने कहा था कि दोष सरकारों का है, किसानों का नहीं। जो किसान अपने खेतों को जलाएगा उस पर जुर्माना लगाए के बजाय सरकारों को समाधान देना चाहिए। इसके बाद Kejriwal इस वीडियो में कहते हैं कि पिछले साल दिल्ली सरकार ने समाधान निकाला, पूसा इंस्टीट्यूट के एक बायो डिकम्पोजर बनाया, उसे हमने दिल्ली में टेस्ट किया और उनतालीस गांव में उन्नीस सौ पैंतीस एकड़ में इसका छिड़काव किया गया और, और सामने आया कि इससे धान के डंठल गल जाते हैं, उसे काटना नहीं पड़ता, जलाना नहीं पड़ता। Kejriwal ने शानदार नतीजे का दावा करते हुए कहा था कि खुद केंद्र सरकार की एजेंसी ने इसकी तारीफ की थी और नब्बे फीसदी लोगों ने कहा है कि पंद्रह से बीस दिनों में उनकी पराली जल गई और अगली फसल के लिए खेत तैयार हो गए। बकौल Arvind Kejriwal, इससे खेत की मिट्टी की उर्वरा क्षमता भी बढ़ गई है। जब Kejriwal बोल रहे होते हैं, इस वीडियो में चलाया गया कि कैसे ये कथित बायो डिकम्पोजर काम करता है। Kejriwal ने तभी प्रदूषण की मुक्ति की बात करते हुए कहा था कि जब दिल्ली में ये हो सकता है तो अन्य राज्यों में भी हो सकता है। ये अलग बात है कि पंजाब में भी उन्हीं की सरकार है, लेकिन तब भी पराली जलाने के आंकड़े खतरनाक तरीके से बढ़ते चले जा रहे हैं। इतना ही नहीं, यही अब ड्रामा आज से तीन साल पहले यानी नवंबर 2020 में भी हुआ था। तभी Kejriwal ने पराली जलाने का सस्ता और आसान समाधान देने की बात करते हुए कहा था कि अभी तक की सरकारी पराली जलाने को लेकर के सभी बहाना मार रही थी। तब उन्होंने प्रदूषण के लिए पंजाब में पराली जलाने को जिम्मेदार बताया था, लेकिन अब उनकी पार्टी के लोग यूपी हरियाणा को इसका जिम्मेदार बताते कह रहे हैं कि पंजाब की घटनाओं का यहाँ कोई असर नहीं देखने को मिल रहा। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।